नवश्कार आप देखरें नियूस पी यार और मैं हूँ आपके साथ चूती सफ़ा दिल्ली में आज जदियों की राश्चुकाइट करनी की बैठक होनी है जिस बैठक में शामित होनी के लिए जदियों के सभी नेदा मंत्री दिल्ली पहुँच रही है ऐसे मैं अब आपको बताते हैं कि आज के जदियों की इस बैठक में कोई बड़ा फैसला नितीश को मार ले सकते हैं इसकी खबर सामने आ रही है सुत्रों की माने तो ये भी बात सामने आ रही है कि लोग सफाचुनाओं में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद जदियों इस तरीके से अपनी पकर बना चुका है ऐसे में विधान सफाचुनाओं में किस तरीके से अच्छी वोट जो है जनता से लेनी है किस तरीके से फिर से जीत हासल करनी है इसके तयारी जो है जदियों इस बैठक में कर सकता है जद्यू की इस बैटट में क्या-क्या मुख्य बाते हैं ये अब तक सामने नहीं आई हैं लेकिन सूत्रों की माने तो ये भी बात सामने आ रही है कि आज की इस बैटट में नितीश कुमार अपने कुर्सी आगे किसे देंगे ये भी फैसला हो सकता है जिन नामों में आपको बता दें कि सबसे पहना नाम नितीश कुमार के बेटे निशान्त का सामने आ रहा है ऐसी बाते सामने आ रही है कि निशान्त जो हैं वो राजुनिती में इंट्री कर सकते हैं विधान सफा चुनाओ का वक्त है और ऐसे में नितीश कुमार अपने बेट को राजमिती में इंजरी करवा सकते हैं। यह बाते जो हैं सामने आ रही हैं लेकिन आपको बता दे कि यहां कही न कहीं संजज छाका का नाम भी सामने आ रहा है संजर छार मेंशा ही bjp से टार्मित बनाई रखने में आगे बढ़ते हैं जब भी बीजेपी से बात करनी होती है तो संजेच हां को जद्धी तरफ से पहले भेजा जाता है तो ऐसे में ये भी बात है कि क्या निदीश कुमार इस बार अपने कुरसी संजेच हां को दे सकते ही या फिर इस बार नितीश कुमार इस बार के चुनाओं में अपने नाम के साथ ही विधान सफा चुनाओं में जदियू की तरफ से चुनाओं लड़ेंगे वहीं आपको बता दें कि इस बार का जो विधान सफा चुनाओं है वो काफी जादा खास हो गया है क्योंकि लोग सफा चुनाओं में जो प्रदर्शन देखने को मिला जिसमें जदियू का अच्छा खासा प्रदर्शन बिहार में देखने को मिला जदियू ने अच्छी वोट हासल की और साथी साथ कई सीटे भी हासल ही ऐसे में अब देखना होगा कि विधान सफा का जो तयारी है जो विधान सफा को लेकर के जो बैचकी की जा रही है आज के इस पैटिट में क्या मुख्य फैसला लिया जाता है जो भी अपडेट है वो लगाता है हम आप तक पहुंच झाल